फ्रेंड्स, हम कढ़ाई में डालेंगे एक चौथाई कप तेल, one by four cup oil डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी प्याज कटी हुई और प्याज को गोल्डन ब्राउन फ्राई करना है। प्याज को फ्राई गोल्डन ब्राउन onion, इसमें हम प्याज डाल देंगे। प्याज को सुनहरी रंग आने तक पका लेंगे। थ्री कप पालक डालेंगे, तीन कप इसमें प्याज में ये दो कप डाल दिया मैंने, बाकी एक कप मैं डाल दूँगी। इसमें दो कप ये डाली, अब हम ये एक कप और डालेंगे। टोटल तीन कप हम पालक डालेंगे इसमें। इसे पहले मिला लें, मिक्स कर लें थोड़ा सा पालक को। ये एक कप और रही, टोटल तीन कप पालक है। पालक डालेंगे इसमें और पालक को पकाएंगे। पहले तेल प्याज के साथ पालक को भून लें। पालक अपना पानी छोड़ती है और पालक थोड़ी नमकीन होती है तो नमक के हिसाब से डालिएगा और पानी पहले नहीं डालेंगे क्योंकि पालक खुद अपना पानी छोड़ती है और ये साइज़ में रिड्यूस हो जाएगी, कम हो जाएगी। जैसे जैसे पानी छोड़ेगी और जैसे जैसे पकती जाएगी ये कम होती जाएगी साइज़ में। तो पालक को अच्छे से भून लें हाई फ्लेम पे। पहले पालक को अच्छे से गलाएं, टमाटर शुरुआत में ना डालें वरना पालक गलेगी नहीं। <coughs> फ्रेंड्स, पहले अब हम इसमें डालेंगे एक कप बॉयल किए हुए बे, lotus stem जिसे कहते हैं, बे कमाल ककड़ी जिसे बोलते हैं, कमाल ककड़ी डालेंगे। ये बॉयल की हुई कमाल ककड़ी है। अब पालक के साथ हम कमाल ककड़ी को भून लेंगे, पाँच से दस मिनट तक भून लें पालक के साथ कमाल ककड़ी को। ये बॉयल की हुई है। आप चाहें तो प्रेशर कुकर में कमाल ककड़ी को दो से तीन सीटी में बॉयल कर लें और उसके बाद पालक में डाल दें, या तो फ्रोज़न जो बे मिलते हैं ना पालक कमाल ककड़ी, वो इस्तेमाल करें। पालक शुरुआत में हम नहीं डालेंगे, पर टमाटर हम शुरुआत में नहीं डालेंगे वरना पालक गलेगी नहीं, इसीलिए हम टमाटर बाद में डालेंगे। तो जब पालक गल जाएगी तभी हम टमाटर इसमें डालेंगे। पाँच से दस मिनट तक कमाल ककड़ी को और पालक को भून लें। उसके बाद अब हम इसमें डालेंगे तीन छोटे टमाटर। टमाटर को भी अच्छे से भून लेंगे, इतना भूनेंगे कि टमाटर इसमें अच्छे से मैश हो जाएं, cook हो जाएं, बिल्कुल पालक के साथ गायब हो जाएं टमाटर। इतना भूनना है हमें इसे, हाई फ्लेम पे भूनते रहें इसको, लगातार चलाते हुए इसकी कुकिंग करें ताकि ये देखें धीरे धीरे टमाटर गायब होने लगे हैं। थोड़ा थोड़ा टमाटर का अब हम इसमें डालेंगे नमक हस्बे जायका, आधा छोटा चम्मच नमक डाला है मैंने। नमक नमक डालने से टमाटर जल्दी गलेंगे। तो इसे अच्छे से पकाते रहें, भूनते रहें जब तक टमाटर अच्छे से गल नहीं जाते, फिर ही हम इसमें पानी डालेंगे। तो ये देखें टमाटर गायब हो गए, एक भी टमाटर नज़र नहीं आ रहा है।
अच्छे से पक गई है पालक और टमाटर। तो अब हम इसमें डालेंगे एक कप पानी। पहले आधा डाला, मिला लिया, मिक्स किया और अब हम आधा डालूँगी। तो टोटल वन कप इसमें मैंने पानी डाला है, एक कप जितना पानी डाला है मैंने। अब हम इसे मिलाएँगे और थोड़ा भून लेंगे गैस पे। अब हम इसकी फ्लेम लो करेंगे और ढक के इसको पाँच मिनट तक पकाएँगे। तो इसे ढक दें और पाँच मिनट लो फ्लेम पे पकाएँ। पाँच मिनट के बाद फिर हम इसे मिलाएँगे। तो मिलते हैं पाँच मिनट के बाद। पाँच मिनट के बाद मैंने इसका लिड हटाया। अब हम इसे फिर से भूनेंगे। थोड़ा मिक्स करें और फ्लेम अब लो ही है, थोड़ा सा भून लें, मिक्स करें ताकि पालक जल ना जाए, बीच में लग ना जाए। अगर थोड़ा थोड़ा बीच में जब भी ढकें तो मिलाते रहें ताकि सब्ज़ी जल ना जाए, एक साइड से ही सिर्फ cook ना होती रहे। अब ढक के पाँच मिनट और पकाएंगे। पाँच मिनट के बाद मैंने इसका लिड हटाया तो ये देखें पालक ऑलमोस्ट गल चुकी है, अच्छे से पक गई है हर एक चीज़। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो मसाले में हम डालेंगे धनिया पाउडर, हल्दी, लाल मिर्च। तो अब हम इसमें तो ये पक गई है, धनिया डालेंगे आधा एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी। धनिया, लाल मिर्च, हल्दी डालें। नमक हमने शुरुआत में डाल दिया था तो वो काफ़ी था, अगर आपको कम लगे तो आप डाल सकते हैं। अब मसालों को हाई फ्लेम पे भून लेंगे थोड़ी देर के लिए, पाँच मिनट के लिए भून लें पालक को और, ताकि मसाले कच्चे कच्चे ना लगे, वो भी पक जाएं साथ में। तो मसालों को भून लेते हैं पाँच मिनट के लिए, पालक को भून लेते हैं पाँच मिनट के लिए। अब हम इसमें डालेंगे एक हरी मिर्च और फिर इसे मिलाएंगे और फिर तैयार है। ये डाल दें इसमें एक हरी मिर्च, ये चॉप की हुई, कटिंग की हुई, और इसे मिलाएं, एक मिनट पकाएं बस और फिर सर्व कर दें। तो हमारी पालक भून कर तैयार है। इसे लगातार हमने भून के चलाते हुए पकाया है, तभी ये मज़े की बनती है। तो ये सर्व करते हैं हम प्लेट में। आप इसे रोटी, चा, नान, कुलचा किसी के साथ भी सर्व करें, बड़ी मज़े की लगती है। Thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Press bell icon button.